ये बताइए कि क्या है unified pension scheme, क्या हुई है? पर्सनल एम्प्लॉय के लिए वेरी गुड है, बहुत अच्छी है, पर सरकार के लिए नहीं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है PW OnlyIAS में। आज unified pension scheme के अराउंड जितने सारे आपके एफएक्यूज हैं, क्वेश्चंस हैं, उनको आंसर करते हैं। साथ ही इस चीज पर डिस्कस करेंगे कि ये नई pension scheme जो पहले से लागू थी 2004 में, उसके बाद आज हम UPS पे कैसे आ गए। ये पहली बात तो इंट्रोड्यूस कराने के पीछे रीजन क्या रहा, इससे फायदा क्या होगा, इससे क्या नुकसान हो सकता है, और ये जानना जरूरी है कि इंडिया की सरकार के ऊपर कितनी बड़ी लायबिलिटी आने वाली है। ठीक है, सारे क्वेश्चंस को आंसर करेंगे, एक एक करके क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्या क्वेश्चन है? सबसे पहला क्वेश्चन तो सर ये बताइए कि क्या है unified pension scheme, क्या हुई है? तो ये UPS जो है इसमें प्रोविजंस हैं सारे के सारे उन लोगों के लिए जो रिटायर होंगे सरकारी नौकरी से। अब उनको रिटायर होने के बाद एक फिक्स्ड अमाउंट, फिक्स्ड अमाउंट उनको मिलेगा ही मिलेगा। क्या ये पहले नहीं था? ये पहले था, पर जो पहले NPS हुआ करता था, जो National Pension Scheme जो 2004 से इंप्लीमेंटेड थी, अब उसमें क्या था कि आपको जो एक फिक्स सम मिलना था वो फिक्स सम नहीं था, वो मार्केट के ऊपर था कि आपकी तनख्वाह में से कुछ पैसा निकलेगा और वो पैसा जाएगा एक कॉर्पस में जो कि मार्केट में रोटेट होगा, इन्वेस्ट होगा, उससे वहां से प्रॉफिट आएगा, फिर वो प्रॉफिट आपको भी ये आपको मिलेगा 30 साल की आपकी नौकरी के बाद, जब भी होगा आपका रिटायरमेंट। ठीक है, तो ये पेंशन जो होगी कैलकुलेट कैसे होगी, इसमें कुछ कुछ क्लॉजेज हैं। पहला क्लॉज क्या है, 25 साल से ज्यादा की अगर आपकी नौकरी हो गई है, सरकारी नौकरी, अब यहां पे आपको मिलेगा जो आपने अपने रिटायरमेंट से जस्ट एक साल पहले 12 मंथ के अंदर जो आपने सैलरीज कमाई थी, हर महीने जो आपकी तनख्वाह आती थी, उसका एक एवरेज निकाला जाएगा, उस एवरेज का 50%। मान लेते हैं अगर मैं 2024 में रिटायर होता हूं तो 2024 के पीछे गए 2023, अब यहां से लेके जो भी ये 12 साल हो रहे, ये जो 12 मंथ हो रहे हैं, इन 12 मंथ में मेरी जो भी एवरेज मेरी तनख्वाह रहेगी, एवरेज सैलरी, उसका 50%। मान लेते हैं कोई सरकारी अफसर जब अपनी सर्विस के दौरान अपने हाईएस्ट पोजीशन में पहुंचा, रिटायरमेंट की एज आ गई, रिटायरमेंट की एज आते आते जो उनके हाथ में जो उनकी तनख्वाह आती थी वो शायद होगी दो, सवा दो, ढाई लाख रुपए के आसपास, ठीक है, या मान लेते हैं लाख डेढ़ लाख रुपए भी, तो लाख डेढ़ लाख रुपए जो भी उनको एवरेज जो उनकी तनख्वाह चल रही थी आखिरी बारह महीने में यहां पे उसका 50% वो आपको मिलेगा। ठीक है जी, क्योंकि आपने इतने साल तक सरकार की सेवा करी है। अच्छा, पहला क्वेश्चन हो गया। यहां पे क्या हमको as an as as a government employee क्या हमको कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा अपनी तनख्वाह में, जैसे होता है नॉर्मली भी? तो इसमें यह होगा कि इस बार सरकार अपना बढ़ा रही है कंट्रीब्यूशन 14% से 18.5%। सर पहले तो ये बताइए क्यों आई ये स्कीम, लाने की वजह तो जाननी चाहिए, इसके फीचर्स बाद में समझ लेंगे, अच्छी है बुरी है क्या है, तो सारी चीज समझेंगे अभी। हाँ, दिस इज ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे हम लाइव आते हैं, डिस्कशन होता है, सारे डाउट्स आपके होते हैं। आप you can either scan the QR और you can search for this handle. Now coming to कि सर क्या हुआ है, पहले तो ये बताइए। यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि जो एम्प्लॉइज की जो सैलरी है, अब अभी तो सैलरी जा रही है सरकार के एक्सचेकर से, सरकार के फंड से। अब ये जो क्या होता है, सरकार टैक्स कलेक्ट करती है, इन टैक्स से सरकार के पास एक्सपेंडिचर होता है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, ठीक है। अब ये एक्सपेंडिचर का एक बहुत बड़ा हिस्सा होता था और अभी भी है, वो है सैलरी, वो है पेंशन, और इसके अलावा क्या-क्या है कि जब सरकार डेवलपमेंट वर्क्स करती है तो डेवलपमेंट वर्क्स करने के लिए हर चीज के लिए पैसा चाहिए होता है, करेक्ट, बिल्कुल सही है। पर कभी-कभी ये कंपोनेंट इतना ज्यादा बढ़ा हो, ये इतना, इतना ज्यादा बढ़ जाता था कि इस काम के लिए पैसा कम रह जाता था। एक समय था जब एजुकेशन सेक्टर जैसे इंपॉर्टेंट सेक्टर में 96% बजट का हिस्सा खाली सैलरी और पेंशन में जाता था। खाली 4% में अब आप एजुकेशन सेक्टर में जो आपको डेवलपमेंट करना हो करवा लो, बिल्डिंग बनवा लो, स्कूल बनवा लो, जो भी किताब, यूनिफॉर्म, जो भी चीजें, मिड डे मील, सारी चीजें उसमें, ठीक है। अब सरकार कोशिश करती है कि किसी भी तरह जो हमारे एक्सपेंडिचर का ये वाला कंपोनेंट है सैलरी और पेंशन का, ये किसी तरह कम हो सके और डेवलपमेंट पे हमारा फोकस बनने लगे, क्योंकि यही तो चाहिए हमें देश में सामाजिक विकास जो हो वो ऐसा हो कि हर जगह हर तबके तक पहुंचे, ठीक है। अब क्वेश्चन करते हैं इस जगह पे कि क्योंकि सरकारी एम्प्लॉई एक सरकार के अंग रहे हैं 25-30 साल की अपनी नौकरी में, ठीक है। अब जब वो रिटायर होते हैं तो उनके पास कोई सेफ्टी नेट नहीं होता है। कोई प्राइवेट सेक्टर में कोई भी व्यक्ति, कोई बिजनेस, कोई भी जो जगह होती है वो एक सरकारी नौकरी के एम्प्लॉई को ज़्यादा पसंद नहीं करती, क्योंकि क्योंकि जीवन भर नौकरी के दौरान इन्होंने प्राइवेट सेक्टर को या तो कभी इन्वेस्टिगेट किया है, कभी इंटरोगेट किया है, कभी कहीं पे छापा मारा है, कभी कहीं रेड करी है, कभी कोई पॉलिसी बनाई है, जैसी भी हुई हो, तो इनको एक चाहिए सेफ्टी नेट सरकारी नौकरियों को, ठीक है। इसी के लिए होती है हमेशा सरकार पेंशन इसीलिए देती है क्योंकि वो सरकारी नौकरी करने वाले सरकारी कर्मचारियों के प्रति एक एक अपना कर्तव्य मानती है और देखो कृतज्ञ भी होती है, क्योंकि जिसने जीवन भर हमको अपना दिया, हमारी फर्ज बनता है कि हम इनको रिटायर होने पे जब ये बुजुर्ग हो जाएं, बूढ़े हो जाएं, तो हम इनके लिए कुछ बना के रखें, ठीक है। इसी के लिए आया था हमारा pension scheme, ठीक है। अब pension scheme में देखो हमेशा बदलाव होते रहे, कभी वो पहले OPS कहलाती थी, ठीक है, फिर उसके बाद पहले OPS कहलाती थी, फिर NPS आई थी, अब आ गई यूनिफाइड पेंशन, ये अपनी pension scheme, ठीक है। तो जो OPS हुआ करती थी, OPS में क्या होता था, अगर कोई रिटायर्ड एम्प्लॉई है, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, वो अपना 50% पाएंगे अपनी सैलरी का। वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है जी। यहां पे इनको डियरनेस अलाउंस मिलता था। डीए क्या होता है? डीए होता है जब महंगाई, जब जब इन्फ्लेशन आता है, तब उसके हिसाब से अगर आप अपनी पेंशन पा रहे थे जो बहुत पुरानी है तो वो रकम पहले की होगी, पुरानी होगी, आज के जमाने में उस रकम की वैल्यू कम हो जाएगी अगर वही रकम मिलती रहे तो जाहिर बात है कि उसको एडजस्ट करते हैं महंगाई के साथ, उसको एडजस्ट करते हैं अलाउंस देके, ठीक है। अब ये जो डीए रेट्स हैं, upon retirement employees were also entitled to एक ग्रेचुइटी पेमेंट जो उनको एक साथ मिलता था, 20 लाख के आसपास तो मिल ही जाता था, जो जो अब जो जो आपका फ्यूचर होगा सिविल सर्विसेज का। साथ ही इसके अलावा जो हमें डीए मिलता था वो होता था।
जैसी जैसी हमारी महंगाई हो। ठीक है जी, वेरी गुड। अब OPS में अगर कोई रिटायर्ड एम्प्लॉय चले जाते हैं या गुजर जाते हैं तो उनकी फैमिली को यानी उनके स्पाउस को मिलती रहेगी पेंशन बेनिफिट्स। अच्छा ठीक है, इसमें और क्या होता था, ऐसे कई नोटेबल एस्पेक्ट थे इस OPS के जो कि सरकारी कर्मचारियों को अच्छे लगते थे, ज्यादा फायदा था। क्या कि इसमें कोई उनकी सैलरी से कुछ कुछ भी डिडक्शन नहीं होता था, कुछ भी दिक्कत नहीं होती थी, और जो भी सरकार है सरकार अपना कंट्रीब्यूट करती थी उनके पेंशन फंड के लिए। ठीक है, ये जो Old Pension Scheme थी पर्सनल एम्प्लॉय के लिए वेरी गुड है, बहुत अच्छी है, पर सरकार के लिए नहीं है, सरकार के लिए बहुत बड़ी लाइबिलिटी बन जाती थी। फिर हम लाए National Pension Scheme. आपको याद होगा अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार ये हमेशा इसको आ, पास कराती रही। इसके बाद मनमोहन सिंह जी की सरकार भी आई, उन्होंने भी इसको पास करवाया। फिर हम ये फिर तो तो फिर हमने देखा 2004 में फिर एक स्कीम आती है NPS, और इसमें कई सारे फीचर्स होते हैं। इसमें यह बोला जाता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, आपकी जो सैलरी तनख्वाह आ रही है उसमें से 10% कटेगा। ये 10% कहां जाएगा? एक फंड में जाएगा। अब इस फंड में पैसा जा रहा है, इसमें 10% एम्प्लॉय डाल रहा है अपनी सैलरी से और 14% सरकार डाल रही है। अच्छा ठीक है, फिर क्या हुआ, यहां पे ये जो पेंशन अमाउंट है NPS में जो मिलेगी, अभी पेंशन महीने महीने के हिसाब से नहीं मिलती थी। ये पेंशन बोला गया जो जो एम्प्लॉय 2004 के बाद सर्विस आ रहे हैं सरकार के, उनको बाद में एक NPS फंड मिलेगा, उनको एक कॉर्पस मिलेगा जो कि मार्केट से लिंक रहेगा। मार्केट से लिंक मतलब क्या होता है? मतलब ये होता है कि ये जो फंड बन रहा है एम्प्लॉय के डायरेक्शन से और, और सरकारी कंट्रीब्यूशन से, इसको हम इस फंड को इन्वेस्ट करेंगे मार्केट में, इस फंड इन्वेस्ट करेंगे ग्रेचुइटी में, अपने म्यूचुअल फंड में, कई कई और जगह पे, तो ये फंड ग्रो होगा, ये फंड इन्वेस्ट होकर बड़ा होगा, फिर इसमें से आपको आपकी पेंशन का तनख्वाह मिल जाएगी। ये लगभग लगभग कई सरकारी नौकरियों के हिसाब से ये जा रहा है 3.7 CR, ठीक, 3.7 करोड़ के आसपास या 2.7 करोड़ के आसपास, जैसी इसकी सर्विस रही हो। ठीक है, ओके। फैमिली पेंशन इसमें क्या थी, ये डिपेंड करती थी ऑन द एक्यूमुलेटेड कॉर्पस, कि आपका कॉर्पस या आपका फंड जो है कितना ज्यादा एक्यूमुलेट हो पा रहा है, और पेंशन फंड और आपने जो एन्युटी प्लान क्या चूज किया है उसके ऊपर। ठीक है जी, ओके। ये NPS स्कीम को अब हटा के रिप्लेस किया जा रहा है Unified Pension Scheme से। पहली बात तो क्यों, ये क्वेश्चन यहां आंसर होता है। ये क्वेश्चन इसलिए आंसर हो रहा है, पंजाब, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और हिमाचल, इन चार स्टेट्स ने यह तय कर लिया था कि साहब हम तो जाएंगे पीछे। कहां पीछे? हम revert to the old pension scheme. ये चार स्टेट ने बोला हम अपने ये जो हमारे कर्मचारी रहे, अधिकारी रहे, इन लोगों को हम Old Pension Scheme के तहत ही ये अपनी पेंशन देंगे वापस। ठीक है, फिर इसके बाद ये डिसीजन जो था, ये हमारा UPS लाने का डिसीजन इसलिए आया था क्योंकि सेवरल सेवरल कई सारे नॉन बीजेपी स्टेट्स ने बोला कि साहब हम तो जो डीए लिंक्ड जो पहले OPS थी हम उस पर जाएंगे। दूसरी चीज, कई सरकारी कर्मचारियों की अपनी ऑर्गेनाइजेशंस भी हुआ करती हैं, संस्थानें हुआ करती हैं, जैसे एम्प्लॉइज का अपना एक जो होता है एसोसिएशन होता है, तो उन्होंने भी सेम तरह की डिमांड रखी थी कि साहब हमें भी वही चाहिए जो यहाँ मिल रहा है, जो Old Pension Scheme में मिल रहा है वो अच्छा था ना, सैलरी कट रही है, बाद में पेंशन आएगी वो बढ़िया आएगी, वो पेंशन कैसी होगी, महंगाई से एडजस्टेड होगी। अब ये लाने के पीछे।
सरकार ने कहा ठीक है, अच्छा ठीक है, अब आ-, आपकी इतनी डिमांड है तो हम लाते हैं। अब यहाँ पे UPS में एम्प्लॉय जिनकी 25 साल की नौकरी हो जाएगी उनको अपनी लास्ट ईयर की तनख्वाह का एवरेज का 50% मिलेगा ही मिलेगा, करेक्ट है, ओके। जिनकी सर्विस 10 से 25 साल के बीच में है, यानी हो सकता है ग्रुप बी के या ग्रुप सी के जो कोई एम्प्लॉय रहे हो, जो, जो जल्दी रिटायर हो जाते होंगे या अपना सर्विस छोड़ देते होंगे, वीआरएस जैसा भी है, उनको पेंशन उनके प्रोपोर्शनल उनकी तनख्वाह के हिसाब से मिलेगी, ठीक है। जैसे जैसे उनकी तनख्वाह रही होगी, जैसे उनका काम रहा होगा, सर्विस जो भी उनका अपना सब चीज़ है। अगर कोई एम्प्लॉय चले जाते हैं, गुजर जाते हैं, तो उनकी family will receive an assured pension of 60% of employee का पेंशन इमीडिएटली, जब से बिफोर देयर डिमाइज, ये उनको मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ये स्कीम एक एश्योर्ड मिनिमम पेंशन देती है, दस हजार रुपए प्रति माह तो मिलेगा ही मिलेगा अपॉन सुपर एनुएशन, जब फंड अपना पूरा अपना आ जाएगा ऊपर, ठीक है, after minimum of 10 years of service, 10 साल की सर्विस तो आपकी कम से कम हो ही हो, ठीक है, okay. UPS will apply inflation indexation, यानी महंगाई को एडजस्ट करके to the assured pension, assured family pension and assured minimum pension. तीनों जो हमारी पेंशन जो बन रही है, ये वाली पेंशन, ये वाली पेंशन और ये वाली पेंशन, इसको महंगाई से एडजस्ट किया जाएगा एज एंड व्हेन महंगाई ऊपर जाती है, ठीक है, ओके। जो डीए रिलीफ है इज बेस्ड ऑन, ये कैसे कैलकुलेट कैसे होगा, तो इन्होंने बताया, सरकार ने बताया है कि ये कैलकुलेट होगा ए आई सी पी आई I W से। ये क्या होता है सर? ये होता है all India consumer price index for industrial workers. ये एक ऐसा स्केल है, एक ऐसा मेजर है जिससे तय होता है कि एक काम करने वाला जो एम्प्लॉई है, कोई अगर कर्मचारी है, तो वो आज किस तरीके का महंगाई समझ रहा है, देख रहा है अपनी सैलरी के हिसाब से, और उसकी परचेजिंग पावर कितनी रह गई है, उसकी जो सैलरी है वो कितना कंपीट करवा रही है महंगाई के सामने और अपने सारे इन्वेस्टमेंट के सामने, जैसा भी, ठीक है। एडिशनली यहाँ पे एम्प्लॉइज उनको एक लंपसम तो मिलेगा ही मिलेगा, पेमेंट कब मिलेगा? At superannuation, calculated as 1/10 of monthly जो भी उनका डिडक्शन हो रहा है, ठीक, एमोल्यूमेंट जो भी हो रहा है, ठीक है, जो उनको पे मिलेगी। अब ये चीज समझनी है कि सर जब ये आ रही है स्कीम तो इसमें कुछ और फायदे हैं, कुछ और बात है, ये पेंशन किन को लेनी चाहिए, पहली बात तो ये बताइए। तो ये बात समझिएगा, जो हमारे बुजुर्ग कर्मचारी रहेंगे, जो, जो रिटायरीज होंगे, तो ये रिटायरीज को अभी चूज करना पड़ेगा। अब इसमें इनको इसी ये 1 अप्रैल दो हज़ार पच्चीस, 2025 से लागू हो जाएगी, तो उसके पहले कर्मचारियों को चूज करना पड़ेगा और कर्मचारियों को एक बार ही चूज करना पड़ेगा, ये बार बार स्विच नहीं हो सकता है। ऐसा नहीं है जैसे जो हमारी टैक्स रेजीम होती है, old regime new regime switch करते रहो, नहीं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। अगर पेंशन आपको मिल रही है, क्या वो महंगाई से एडजस्टेड है? यस, बिल्कुल है, ठीक है। अगर पेंशनर चले जाते हैं, उनकी अगर गुजर जाते हैं वो, तो in the unfortunate, in that unfortunate event क्या होगा, उनकी फैमिली को they will receive 60% of the, of the pension जो उनको मिलनी थी, ठीक है। UPS को फंड कौन कर रहा है? जो हमने पीछे बात करी NPS में तो एक फंड बनता है कि उसमें कर्मचारी अपना पैसा डालता है और सरकार अपना पैसा डालती है, उस फंड को फिर रोटेट किया जाता है, इन्वेस्ट किया जाता है, वो फंड ग्रो होता है। यहाँ पे unlike OPS where budget makers do not set aside कोई फंड, क्योंकि सरकार ही देगी वहां, तो यहाँ पे UPS is based on actuarial calculations to assess क्या the liability that will arise.
एक असेसमेंट बनेगा बाद में, एक मेजर बनेगा बाद में, एक इंडेक्सेशन बनेगा बाद में, जो निकालेगा, तय करेगा कि सर कितनी कितनी हमारी लाइबिलिटी बन रही है लोगों को पेंशन देने में। अब कौन से retiree, what about retiree under NPS, Jin retiree ने 2004 के बाद से चुन लिया था कि हम तो साहब NPS नहीं है, क्यों क्या करें, तो अब यहाँ पे provisions of UPS will apply to past NPS retiree also. जो रिटायर हो चुके हैं, जो आज घर में बैठे हैं, जो आज अपनी नौकरी की अपनी पुरानी यादें कर रहे हैं, साहब हमने ये सब किया वो सब किया, पेंशन आ रही है, ये भी चूज कर सकते हैं, ऑलरेडी सुपर एनुएटेड, ठीक है, उनको मिल जाएगा। अरियर्स फॉर पास्ट पीरियड, जो इस दौरान जो उनका लॉस हो रहा है उसको भी एडजस्ट करके will be paid with interest at PPF rates. हर चीज दे रही है सरकार इस बार, काफी अच्छा स्कीम है उन लोगों के लिए जो रिटायर हो रहे हैं। Now can you switch from UPS to NPS later? ये चीज नहीं, no no no, once you choose UPS you can not switch back, नहीं हो सकता। अब फायदा और नुकसान क्या है, तो NPS और UPS, अब NPS क्योंकि मार्केट लिंक्ड है तो इसमें पोटेंशियल है कि ये जो फंड अमाउंट है, जो हमारा पेंशन फंड है, ये बहुत ऊपर जा सकता है, ठीक है, क्योंकि ये मार्केट लिंक्ड है, ठीक है। अब मार्केट बढ़ा, ग्रोथ अच्छी आई, सब कुछ रिटर्न मिला, तो मार्केट रेट जैसे बढ़ेगी हमारा पेंशन फंड भी ऊपर जा सकता है। UPS में वो चीज़ नहीं है, UPS में एक फिक्स्ड कैप लगा दी है, ठीक है जी, ये तो रहेगा ही रहेगा। अब should you opt for UPS? सरकारी डेटा के हिसाब से तो ये समझ में आ रहा है कि 99.9% एम्प्लॉय जितने भी हैं they will be better off switching to the new scheme. जो अब स्कीम आ रही है UPS वो ले लेते हैं। क्यों? रीजन बीइंग यहाँ पे NPS में क्या होता था, जो NPS में portion of the fund must be invested, invest होगा ही होगा in an annuity after retirement. However however क्या होगा, since annuity rates in India ऊपर नीचे हो जाती हैं, कम रहती हैं, achieving 50% return on your investment is very very unlikely, बहुत टफ है, बहुत मुश्किल है। Guaranteed 50% pension under UPS is a safer alternative. सही बात है, जो सेफर है, जो स्टेबल है, वो ले ही सकते हैं। नाउ लेट्स टॉक अबाउट कि गवर्नमेंट की लायबिलिटी, ये कितना ज्यादा प्रॉब्लमेटिक है, ये कितना ज्यादा इशू क्रिएट कर सकता है आगे आने वाली सरकारों, ये तय करते हैं। अब ये बात समझना आप, अगर कोई एम्प्लॉय को आज पचास हजार पेंशन जानी है, मान लेते हैं पचास हजार पेंशन, ठीक है, आज के हिसाब से, अब ये पचास हजार पेंशन इस UPS के हिसाब से कैलकुलेशन है, ये बनेगी 1.69 करोड़। ये एक एम्प्लॉय की बात हो रही है, वो एम्प्लॉय अभी जो जिंदा है, और मान लेते हैं कि ये एम्प्लॉय रिटायरमेंट के अगले 25 साल तक और रहते हैं, ठीक है। अब इसको आप एडजस्ट करो उस समय के महंगाई के हिसाब से, उस समय के डीए के हिसाब से, समय के अलाउंस के हिसाब से। तो हमारे तो अब एक चीज, अब एक चीज ये, ये इससे समझ में आ रही है कि गवर्नमेंट ने आज एक प्रॉमिस दिया है।
प्रॉमिस क्या है? प्रॉमिस ये है कि हम आपको जब ट्वेंटी फोर्टीज़ में या ट्वेंटी फिफ्टीज़ में जब आप रिटायर होगे तब हम आपको प्रॉमिस कर रहे हैं कि हम आपको इतना इतना देंगे। कोई भी कितनी भी कॉम्पिटेंट गवर्नमेंट हो वो एक एस्टिमेट नहीं दे सकती है, वो ये तय नहीं कर सकती है कि आगे चालीस साल बाद सिचुएशन क्या होगी, कितना टफ होगा, कितना ईजी होगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। बहुत कभी इन्फ्लेशन ज़्यादा हो जाता है, कभी ऐसे कोई इवेंट आ जाते हैं जिनको भाई जिनकी कभी किसी ने कल्पना नहीं करी थी, कोविड जैसा आ गया, और एक इनएस्टिमेबल अमाउंट आज सरकार प्रॉमिस कर रही है सरकारी कर्मचारियों को। विद दिस, अब इस न्यूज़ में जो भी आगे डेवलपमेंट होगा, क्योंकि स्कीम तो आई गई है, ये तो रहेगी रहेगी, ये एक भार है लोगों के ऊपर, हमारे और आपके सबके ऊपर ही रहेगा, क्योंकि इस फंड में सबको पैसा पहुंचेगा ही पहुंचेगा, टैक्स के द्वारा पहुंचेगा, कम ये इनके एम्प्लॉयज़ की सैलरी से पहुंचेगा। सो, अब इस न्यूज़ में तो अभी इतना ही है, इसमें और जैसा डेवलपमेंट आएगा हम उसको फिर टेकअप करेंगे। Till then you keep studying, stay safe.